क्या है? Flow of liquid. हम बात करेंगे जब लिक्विड की, तो लिक्विड कैसा होगा? लिक्विड होगा ideal liquid. Ideal liquid के बारे में हम बात करेंगे। अब अब आप कहेंगे भाई ideal liquid क्या होता है? तो ideal liquid वो होता है जो दो प्रॉपर्टी कंटेन करता है। पहली प्रॉपर्टी है कि वो जीरो विस्कोसिटी होनी चाहिए। पहला है जीरो कंप्रेसिबिलिटी, जीरो कंप्रेसिबिलिटी या नॉन कंप्रेसिबल, नॉन कंप्रेसिबल मतलब ideal liquid वो है जो जीरो कंप्रेसिबल हो। जीरो कंप्रेसिबल मतलब होता कहने ये चीज कंप्रेस हो जाएगी। कंप्रेस करने के बाद क्या करते हैं आप उसमें, उसका वॉल्यूम कम हो जाता है। <clears throat> अगर आपने इसको नीचे दबाया तो इसका वॉल्यूम कम हो जाएगा। भाई बाल्टी में पानी भरा हुआ है, आपने ऊपर से पानी भर दबाया तो उसका वॉल्यूम कम हो सकता है। जैसे लि-, भाई लिक्विड की हो रही बात, वाटर की नहीं हो रही है, लिक्विड कोई भी हो सकता है। जैसे मम्मी पेड़ा बनाती हैं, पानी आया होगा मुंह में, हमें आ गया, तो वो भी तो लिक्विड होता है ना, गाढ़ा गाढ़ा और गाढ़ा हो गया। जब उसको मारेंगे तो क्या होगा, वो चीज़ सॉलिड होती जाएगी ना, लेकिन रहेगी तो लिक्विड, हल्का सा वो गीला रहेगा ना। तो अगर उसको ऐसे दबाते हैं तो उसका वॉल्यूम कम हो जाता है रोटी बनाने के लिए। तो यानी कि वो जो लिक्विड होगा कैसा होना चाहिए, जीरो कंप्रेसिबल हो। When you press the liquid then its volume should not change, या you can say the molecule of the liquid should not come closer to each other. ऐसा नहीं कि आपने दबाया और वो क्लोज होकर के नजदीक आ गए। दूसरा है <clears throat> इसमें जीरो विस्कोसिटी होना चाहिए, जीरो विस्कोसिटी या नॉन विस्कस होना चाहिए। नॉन विस्कस का मतलब क्या होता है, विस्कोसिटी का मतलब क्या होता है, अभी पढ़ाया जाएगा आगे आपको। देखिए <clears throat> जब आप, जैसे आप बाल्टी में पानी ले लीजिएगा और उसको बड़ी तेज ऐसे ऐसे घुमाइए हाथ से पानी को, तो ऐसे घूमना शुरू कर देगा, और थोड़ी देर रुक जाइए तो पानी घूमते घूमते रुक जाएगा। क्यों रुक गया भाई, क्या रीजन था? तो आप कहेंगे जो वाटर लेयर्स थी उनके बीच में फ्रिक्शन फोर्स काम कर रहा था। तो हर फ्रिक्शन फोर्स जो होता है वो हर ऊपर वाला अपने नीचे वाले उसको क्या करता है, रोकने का प्रयास करता है लेयर्स के बीच में। इसको कहते हैं विस्कस। इस ये जो प्रॉपर्टी होती है लिक्विड की, इसको कहते हैं विस्कोसिटी। तो यानी लिक्विड कैसा होना चाहिए, जीरो विस्कोसिटी होनी चाहिए, यानी उसमें विस्कस फोर्स नहीं लगना चाहिए। समझ में आ गई बात? तो जब बात हम करेंगे ideal liquid की, तो ideal liquid बोले तो zero compressibility and zero viscosity, ठीक है। इसके बाद अब हम flow of the liquid जब करेंगे तो जब भी हम कोई प्रूफ करेंगे हम बोलेंगे when ideal liquid is flowing, वो ideal liquid होता है। अब देखिए जब लिक्विड का फ्लो होता है तो फ्लो कितनी प्रकार का होता है? एक होता है streamlined flow, streamlined flow नाम से लग रहा है कि एक स्ट्रीम एक लाइन से फ्लो हो रहा है। When all the particles of the, uh, liquid follows the same path as its preceding particles are there. जो preceding particle इसके आगे वाला पार्टिकल जो पाथ कवर करेगा, पीछे वाला वही पाथ कवर करता है, तो वो फ्लो क्या कहलाता है? stream lined flow कहलाता है। यानी stream lined flow का मतलब कह सकते हैं कि हर पॉइंट एक ही पाथ कवर करे, ठीक है। दूसरी बात, हर लिक्विड का जो फ्लो, हर पार्टिकल का जो फ्लो होना चाहिए, वेलोसिटी सेम होनी चाहिए। भाई सिंपल सी बात है कि अगर मान लिया ये लिक्विड के पार्टिकल्स हैं A B C D, A B C D E, और अगर इसने एक सेकंड में एक मीटर डिस्टेंस कवर की है तो सबको एक मीटर डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। तो अगर किसी ने मान लिया इसने डिस्टेंस ज़्यादा कवर कर ली तो ये इसके आगे बढ़ने की कोशिश करेगा, तो इसके आगे बढ़ने का मतलब होता है इसको दूसरे रास्ते जाना पड़ेगा। भाई उसके रास्ते में डी रखा हुआ है और वो ज़्यादा स्पीड से चल रहा है तो उसको रास्ता चेंज करना पड़ेगा। और हमने कहा रास्ता चेंज करने का मतलब that is not streamlined flow. तो stream lined flow का मतलब होता है कि ये एक, एक स्ट्रेट, एक, एक पाथ में सभी पार्टिकल सेम पाथ में चलें और सबकी जो velocity of each particle same होनी चाहिए, ठीक है, सेम मैग्नीट्यूड हो, सेम डायरेक्शन हो। दूसरा होता है turbulent flow. अब turbulent flow का मतलब क्या होता है? जो स्टेडी ना हो उसको कहते हैं हम turbulent flow. Turbulent flow which is not steady, मतलब जैसे आपने देखा होगा गटर से जो पानी निकलता है उसमें गटर का थोड़ा सा होल होता है और हर वाटर मॉलिक्यूल पहले आगे निकलने की कोशिश करता है, तो वो एक दूसरे के ऊपर चढ़ करके और नीचे से निकल करके वो आगे निकलने की कोशिश करता है, तो that flow is known as, हैं? नहीं, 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 गटर की बात, जैसे छत पे जब बारिश हो रही हो, छत का पानी जब पाइप से निकल रहा हो, वहां पर देखिए आप कैसे मॉलिक्यूल निकलते हैं। हर मॉलिक्यूल पहले निकलने की कोशिश करेगा, वो इधर से आ जाएगा, उधर से आ जाएगा, इधर से आ जाएगा, ठीक है। तो ये कैसा फ्लो है? ये turbulent flow है। तो जब हम बात flow of liquid की करेंगे तो हम बात किसकी करेंगे? हम बात करेंगे stream lined flow होना चाहिए और हमारा जो लिक्विड होना चाहिए वो नॉन कंप्रेसिबल होना चाहिए, नॉन विस्कस होना चाहिए। तो हम बार बार नॉन कंप्रेसिबल नॉन विस्कस नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे that liquid is ideal liquid. वो कैसा लिक्विड है? ideal liquid है। अब कह रहे हैं भाई फ्लो करता हुआ जो लिक्विड है उसके पास, पहले लिखिए equation of continuity, equation of continuity, equation of continuity.
अब एक वर्ड, अगर इस वर्ड का मतलब हम पकड़ें तो कुछ लग रहा है कि हर चीज कंटिन्यूअस चल रही है। इक्वेशन ऑफ continuity, continuity. देखिए इक्वेशन ऑफ continuity कहता है कि अगर कोई लिक्विड किसी ऐसे पाइप में फ्लो हो रहा हो, अब पाइप में फ्लो जो होता है वो स्ट्रीमलाइंड होता है, ठीक है, तो पाइप और पाइप मान लिया नॉन यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन की है, यानी कहीं मोटी है कहीं पतली है, तो पाइप के हर पॉइंट पे area of the cross section और वेलोसिटी ऑफ फ्लो का मल्टीप्लिकेशन हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो लिखिएगा, if any ideal liquid, if any ideal liquid, equation of continuity, when any ideal liquid flows, ideal बोले तो non viscous and non compressible, तो हम दोनों बात लिखने से बेहतर है ideal liquid flows in streamlined flow, flows in streamlined motion या stream lined flow जो भी आप कहें, in streamlined flow through a pipe of non uniform area of cross section. Non uniform मतलब समझ कहीं पतली है कहीं मोटी है, non uniform area of cross section, non uniform area of cross section, then at any point of its path, then at any, sorry, at, हाँ, at every point, any लिखे, at every point of its path, path के हर पॉइंट पर the product of area of cross section, the product of area of cross section to the velocity of flow of liquid is constant. <clears throat> Through the area of cross section to the velocity of flow of the liquid is constant. Velocity of flow of the liquid is constant. <clears throat> हाँ नहीं, वो, वो निकलता है इसलिए ऐसा होता है। अगर ये मल्टीप्लाई कांस्टेंट ना होता इसका तो ये नहीं कि वो ना निकलता, वो होता है ऐसा, इसलिए हमने ये रूल बनाया। मेरे रूल की वजह से वहां नहीं होता है, उसकी वजह से मेरा रूल होता है, ठीक है। यानी उन्होंने क्या कहा, A into V is equal to constant. तो यानी सिंपल सी बात है, जहां एरिया आप कम कर दोगे वहां वेलोसिटी बढ़ जाएगी। शर्त क्या है, स्ट्रीमलाइन मोशन होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको प्रूफ करने जा रहा हूं, जरा सावधान देखो ध्यान से। ये मैंने एक पाइप बनाई है, मैंने ये पाइप बनाई है जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अलग-अलग है, मैंने कहा suppose X Y is a pipe और here the area of cross section is A one, here the area of cross section is A two, here the velocity of flow is V one, here the velocity of flow is V two and the liquid is flowing in the streamlined motion. Liquid जो है स्ट्रीमलाइन मोशन में फ्लो हो रहा है। जरा देखिए ध्यान से, रटिएगा नहीं, अभी समझ में आपको आ जाएगा। यहां से जितना लिक्विड एंट्री करे उतना यहां निकलना चाहिए, तभी स्ट्रीमलाइन फ्लो हो पाएगा। भाई जैसे एक कॉरिडोर बना हुआ है, पतली सी गैलरी है, उसमें दस लोग खड़े हो सकते हैं और आपने एंट्री वाला गेट बड़ा कर दिया, एग्जिट वाला गेट छोटा कर दिया और आपने कहा लाइन टूटनी नहीं चाहिए और वहां से पांच लोगों को आपने एक एंट्री में खड़ा किया, पीछे से एक लात मार के अंदर घुसे चल अंदर, तो अंदर पंद्रह लोग हो गए ना, और पंद्रह लोगों में लाइन ब्रेक होती है क्योंकि लाइन दस लोगों की हो सकती है, तो उधर उस वाले दरवाजे से पांच निकलने ही है चाहे से निकले, तभी वो लाइन स्ट्रेट रहेगी। तो इसके लिए जितना यहां से मास एंट्री करे उतना मास वहां होना चाहिए। मास इज इक्वल टू क्या होता है? Volume into volume into density होता है। तो पहले वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो देखिए मास, अब देखिए डायरेक्ट कर दीजिएगा, as flow is, flow is, क्या कहेंगे, स्ट्रीमलाइंड, स्ट्रीमलाइंड, क्योंकि फ्लो स्ट्रीमलाइंड है, सो देखिए ध्यान से, mass of the liquid entering at end X is equal to mass of the liquid coming out, coming out at end Y. ऐसा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? मतलब लॉजिकली आप ना समझिए ना। तो मास का फॉर्मूला क्या होता है? वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, यानी volume of liquid, of liquid entering at end X into density of liquid is equal to volume of liquid coming out at end Y into density of liquid. भाई लिक्विड चूंकि सेम है तो ऐसा तो है नहीं कि दोनों एंड पे डेंसिटी चेंज हो जाएगी। तो देखिए डेंसिटी डेंसिटी दोनों तरफ की कैंसिल हो गई, या तो मैं मास अलग से निकाल के इक्वल कर लेता, हमने एक साथ लिख दिया है। देखो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड, किसी पाइप से एंट्री होने वाले लिक्विड का वॉल्यूम निकालने का तरीका क्या होता है? अगर आपको वहां पर वेलोसिटी ऑफ फ्लो दिए हुई हो और area of cross section of the pipe दिया हो तो वहां मेथड क्या होता है?
कोई पाइप है मान लिया, हमने उसका एरिया दे दिया आपको और उससे लिक्विड फ्लो हो रहा है और लिक्विड की वेलोसिटी दे दी, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या होता है? एरिया इंटू वेलोसिटी। यानी जो एंड एक्स से वाटर एंट्री हो रहा है उसकी area A one into V one into rho. अभी रो कैंसिल मत करिए, थोड़ा अच्छा लगेगा बाद में कैंसिल करते वक्त। हाँ, वो कहेगा अभी लिखा अभी कैंसिल किए दे रहे हो वहीं पर, तो लिखा ही काहे था, तो उसको अच्छा लगेगा। Is equal to A two into V two into rho, तो रो रो कैंसिल हो गया, तो आ गया A one into V one is equal to A two into V two. क्या दिख रहा है आपको? ये फॉर्मूला मालूम है ना, ए इंटू वी वन। तो ये अब आप कह रहे हो यहां पर ए वन वी वन जो है वहां ए टू वी टू है, सेम है, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब प्रूफ हो गया कि A into V is equal to constant. तो ये आपका principle of continuity है। समझ में आई बात? Principle of continuity या इक्वेशन ऑफ continuity, जो भी आप। अरे एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जो आपने एंड एंड एक्स लिखा है इन वन सेकेंड लिख दीजिएगा, इन वन सेकेंड, ये मेन पॉइंट पॉइंट है, इन वन सेकेंड। ये जो एंड, जहां भी एंड एक्स लिखा है आगे बढ़ा दो इन वन सेकेंड, क्योंकि जब वन सेकेंड होगा तभी आप वी से मल्टीप्लाई करेंगे, ध्यान रखिएगा, ऐसे वी से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे भाई। देखिए ध्यान से, मुझे देखिए ध्यान से, एक पाइप ऐसे गोल है, देखिए ध्यान से, ऐसे पाइप गोल है और उससे लिक्विड निकल रहा है पूरा भर के ऐसे मुंह, और जैसे लिक्विड निकले एक सेकेंड बाद उसको रोक दो, स्टॉप। तो बताइए एक सेकेंड में लिक्विड कितनी डिस्टेंस कवर करेगा? अपनी वेलोसिटी के बराबर एक सेकेंड में। तो एक सेकेंड में उसने वी वन डिस्टेंस कवर की, तो अगर मैं इस लिक्विड को जमा देता तो ये सिलेंडर बन जाता जिसका एरिया ये होता और लेंथ उसकी वेलोसिटी के बराबर होती, वी, वी के इक्वल होती। तो एरिया इंटू वेलोसिटी ही वॉल्यूम होती है। तो ये वन सेकेंड जब हम लेंगे तब उसकी जो वेलोसिटी है वो डिस्टेंस का काम करेगी। तो आप लिखेंगे mass of the liquid entering at x in one second is equal to mass of the liquid coming out at and y in one second. अब मास का फॉर्मूला वॉल्यूम इंटू डेंसिटी होता है, तो वही सेंटेंस फिर रिपीट कर दो, फिर लिख दो volume of liquid entering at x in one second into rho, और उधर volume of the liquid coming out at end y into rho. Laptop सही करा लो। अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं A, A one into V one होता है ना, वॉल्यूम ही तो होता है। फिर कंफ्यूज हो गए आप। अभी मैं बता रहा हूं, किसी पाइप से अगर लिक्विड चल रहा है, एक सेकेंड में कितना वॉल्यूम एंट्री करेगा?
अच्छा ना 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 भाई, स्मॉल वी है, हो गया। हाँ, कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? हाँ, कंसेप्ट ही पकड़ना है। अच्छा अच्छा, अब जरा समझिएगा, लिखिए energyOfFlowingLiquid, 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 इतना बड़ा दिख रहा ना सही? energyOfFlowingLiquid, liquid बोले तो ideal liquid. जरा देखिएगा, समझने की कोशिश करिएगा। आपने एक पाइप सीधी ली, ध्यान से समझना, और आपने इसमें लिक्विड एंट्री कराया और लिक्विड यहां से यहां पहुंच गया, तो आपने नल बंद कर दिया। अब लिक्विड बाहर इससे नहीं निकलेगा। आप इसको फूंक मारिए, ऐसे फूकिए तो निकल जाएगा। या आप एक टैंक ले लीजिए, ऐसे टंकी एक है, इसमें लिक्विड भरा हुआ है, इसमें लिक्विड भरा हुआ है, और इसमें एक हल्का सा होल कर दीजिए यहां पर, तो यहां से लिक्विड निकलना शुरू हो जाएगा। कब तक? जब तक इस लेवल तक लिक्विड आएगा। यानी हाइट की वजह से लिक्विड पे प्रेशर लग रहा है और प्रेशर की वजह से लिक्विड निकल रहा है, यानी कि लिक्विड में प्रेशर की वजह से वो चलता है, यानी उसके पास प्रेशर एनर्जी होती है। लिक्विड में वेलोसिटी होती है, प्रेशर का मतलब फोर्स, और जहां फोर्स है वहां, वहां वर्क है, और जहां वर्क है वही एनर्जी है। दूसरी बात, ये मोशन में है तो इसके पास काइनेटिक एनर्जी होती है। तीसरी बात, अगर आप पाइप को थोड़ा हाइट में ऐसे रख दीजिए ऐसे, तब भी लिक्विड फ्लो होना शुरू कर देगा। कुछ ना करिए, आप केवल इधर का पॉइंट उठा दीजिए, तो अगर आप हाइट में रखते हो तब भी वो लिक्विड फ्लो करेगा। तो फ्लोइंग लिक्विड के बाद पोटेंशियल एनर्जी भी होती है, यानी फ्लोइंग लिक्विड के पास तीन प्रकार की एनर्जी होती है, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी और प्रेशर एनर्जी। तो लिखिए, flowing liquid has three types of energy, flowing liquid has three types of energy. Number one इसकी है प्रेशर एनर्जी, प्रेशर एनर्जी। <clears throat> देखिए ध्यान से, हमने कहा सपोज करिएगा, मैं लैंग्वेज नहीं लिख रहा हूं, सपोज करिएगा हमने कहीं प्रेशर लगाया, अभी जो फूक मार रहे थे ना, ऐसे फूक रहे थे, तो हम क्या कर रहे थे, प्रेशर लगा रहे थे ना, प्रेशर लगाया और लिक्विड का डेंसिटी रो था उसको मैंने एक्स डिस्प्लेस कर दिया। तो इस डिस्प्लेस, प्रेशर का मतलब फोर्स लगाया, तो इस डिस्प्लेसमेंट करने में हमने वर्क किया, वही वर्क एनर्जी है। तो जो इसमें वर्क हमने किया, वर्क डन, तो वर्क डन होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अब चूंकि फोर्स के तो बहुत सारे फार्मूले होते हैं, हमने कहा एफ बराबर जी एम ई एम बटे आर ई स्क्वायर लगाएंगे, हम ग्रेविटेशन फोर्स लगाएंगे। जी नहीं भाई, प्रेशर के टर्म में लगाओ ना। तो ये क्या होगा, प्रेशर इनटू एरिया और इनटू डिस्प्लेसमेंट हो गया X. Area of the pipe था, एक्स डिस्प्लेसमेंट था, तो ये वॉल्यूम था, तो यानी ये हो गया pressure into volume of liquid, volume of liquid. और चूंकि वर्क ही एनर्जी होती है तो इस एनर्जी को हम क्या कहेंगे, प्रेशर एनर्जी। हाँ, P into volume of liquid. लेकिन चूंकि उस नहीं, केमिस्ट्री यहां पर नहीं है, यहां कुछ तंग नहीं करेगा, नहीं वो होता होगा। केमिस्ट्री हमें भी बहुत तंग करती है, और केमिस्ट्री तंग करती इसलिए थी कि क्योंकि आ, कुछ टीचर होते हैं एज ए टीचर पढ़ाते थे, कुछ टीचर ट्यूशनबाजी करते थे। होता नहीं, अगर आप ट्यूशन पढ़ते हैं तो he is good for you. तो my teacher was Pankaj Verma, मैं नाम इसलिए ले रहा हूँ कि नाम कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो ये बड़ी दिक्कत करते थे, इसलिए जब मैं मेरी केमिस्ट्री वीक हो गई, ठीक है, तो मैं जब टीचर बना, वैसे टीचिंग तो मैं बहुत बचपन से कर रहा हूँ, मैं जब ट्वेल्थ में था जब मैं टीचर बना तो पहले मेरा एक प्रण था कि बच्चा मेरे पास ट्यूशन पढ़े ना पढ़े, ही इज़ माई स्टूडेंट और he I will be fair for all the student. कोई लड़का पास आउट होकर ये ना कहे कि मैथमेटिक्स टीचर या Physics टीचर ने ऐसा पढ़ाया कि ये पॉइंट ट्यूशन वालों को पढ़ाया, हमको नहीं बताया। तो I always remains the honest towards my student, और टुडे आई, आज भी मैं बहुत ऑनेस्ट रहता हूँ, ठीक है। अब जरा समझिएगा, यहां पर लिक्विड बहुत सारा फ्लो हो रहा है, तो आप क्या करें, तो हम जो भी एनर्जी निकालेंगे यूनिट वॉल्यूम में निकालेंगे। फायदा ये हो जाएगा कि जितना वॉल्यूम निकलेगा हम मल्टीप्लाई कर देंगे। भाई आप कहेंगे साहब ये बताइए, एक लीटर पानी जा रहा, दो लीटर जा, हमने फूक मारा, ऐसे फूक मारा, हमने थोड़ा सा पानी निकाल दिया, ठीक है, पाइप में पानी भरा है, मम्मी ने थोड़ा फूक मारा, थोड़ा पाइप से पानी निकाला, पापा से कह रहे तुम फूक मारो अगर के पानी निकालो, अब पापा दे तेरे फूकने जुटे, पूरा पाइप में पानी निकाल दिया, दोनों ने वर्क किया, तो एनर्जी किसकी खर्च हुई ज्यादा, पापा की। क्यों? क्योंकि पापा को ज्यादा लिक्विड फ्लो कराना पड़ा। तो इसका मतलब वो जो एनर्जी होती है वॉल्यूम ऑफ द liquid पर डिपेंड करती है। तो हम जो भी एनर्जी निकालेंगे पर यूनिट वॉल्यूम निकालेंगे, तो pressure energy per unit volume निकालेंगे, pressure energy per unit volume, तो ये होगा पी, वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया, तो ये तो हो गया प्रेशर एनर्जी।
दूसरा हमने कहा कि फ्लोइंग लिक्विड में वेलोसिटी होती है तो उसमें काइनेटिक एनर्जी होती है। नंबर टू लिखिए काइनेटिक एनर्जी। <clears throat> समझ में आ रही बात? दूसरा लिखिए kinetic energy. Kinetic energy, kinetic energy होती है half M V square. V बोले तो वेलोसिटी, स्मॉल वी मैं वेलोसिटी के लिए इंडिकेट कर रहा हूं। तो अब हम निकालें kinetic energy per unit volume. तो आप क्या करेंगे, मास को वॉल्यूम से डिवाइड कर दो, तो मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी। तो यह हो गया half rho V square, half rho V square. तीसरी होती है पोटेंशियल एनर्जी, ये होती है एम जी एच। अभी क्यों होती है हमने बताया कि पाइप की हाइट को ऐसे कर दो तो पानी फ्लो होना अपने आप शुरू हो जाएगा। तो जब निकालेंगे potential energy per unit volume तो आ जाएगा रो जी एच, क्योंकि मास को फिर वॉल्यूम से डिवाइड करेंगे। तो तीन प्रकार की एनर्जी हो गई, pressure energy per unit volume, kinetic energy per unit volume और potential energy per unit volume. ठीक है, अब एक बहुत बढ़िया थ्योरम मैं प्रूव कराने जा रहा हूं, सावधान, यह स्टूडेंट को बहुत काट खाने को दौड़ती है, बहुत टफ मानी जाती है, बहुत टफ मानी जाती है। अगर बुक से आप रट लोगे लेकिन नहीं समझ में आएगी, और मैं गारंटी लेता हूं कि आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे अपने आप प्रूव कर लोगे। लिखिए Bernoulli's theorem. नहीं, अभी बहुत बहुत आपको इंटरेस्टिंग लगने वाली है। लिखिए Bernoulli's theorem, नाम तो सुना होगा, हाँ वही वही है, समझिए Bernoulli's theorem. देखो बर्नौली साहब ने कहा कि अगर किसी पाइप में, नॉन यूनिफॉर्म पाइप में कोई लिक्विड फ्लो हो रहा है, ideal liquid, तो पाइप के हर पॉइंट पे total energy per unit volume conserve रहती है। ठीक है, पहले तो स्टेटमेंट लिखिए, according to Bernoulli's theorem, according to Bernoulli's theorem, if an ideal liquid, if an ideal liquid flows in a in a non uniform pipe, non uniform बात समझ में आ गई होगी, कहीं मोटा कहीं पतला। भाई अगर आप यूनिफॉर्म ले लेंगे तो कुछ चेंज नहीं होगा ना उसमें। Non uniform pipe, then at every point of the pipe the total energy per unit volume of the liquid, the total energy per unit volume of the liquid, total energy per unit volume, per unit volume of the liquid, bracket में लीजिएगा pressure energy, kinetic energy and potential energy.
remains constant and potential energy, मतलब वो जो टोटल एनर्जी हमने बोली है ना, वो कितने प्रकार की होती है उसको लिखना पड़ेगा ना। रिमेन्स कांस्टेंट यानी कि जो स्टेटमेंट कह रहा है प्रूफ करने के लिए, वो कह रहा है P plus half rho V square plus rho g H is equal to constant. अब जरा सावधान, मैं इसको प्रूफ कराने जा रहा हूं, इजी तरीके से बताने की कोशिश करूंगा, समझ में आए तो ठीक, नहीं तो याद कर लेना। अब क्या मजबूरी यही तो कह सकते हैं हम, समझ में आनी चाहिए, जरा समझिएगा। हमने कहा ये एक्स वाई एक पाइप है, ये एक्स वाई एक पाइप है। अब इस डायग्राम के बारे में अपने आप लिखेंगे कि X Y is a pipe, in, in this pipe the liquid is flowing with the uni, with the streamlined motion, एक लिक्विड फ्लो हो रहा है इसमें। इसका एक्स पार्ट का जो area of cross section A one है, यहां पर प्रेशर पी वन है और इसकी जो हाइट है ग्राउंड से वो एच वन है और यहां velocity of flow V one है। समझ आ गया तीन चीजें। वाई की जो हाइट है वो एच टू है, area of cross section A two है, प्रेशर पी टू है और velocity of flow V two है। ये लैंग्वेज डायग्राम के बारे में अपने आप लिख लेंगे आप, ठीक है। अब जरा समझिएगा, अब मैं कैसे इसको प्रूफ करूंगा। मैं यहां से लिक्विड को एंट्री करा रहा हूं और एंट्री कराने में हमको कितना वर्क करना पड़ा वो निकालने जा रहा हूं, ठीक है। तो अब देखिए इसके अंदर लिक्विड को एंट्री कराना है तो आपको वर्क करना पड़ेगा लिक्विड के ऊपर, ठीक है। तो आप लिखेंगे वर्क डन कहां पर, on the liquid, on the liquid in one second in entering at end x. समझ में आई बात, हमें क्या निकालना है। जब मैं वन सेकेंड बोल देता हूं तो एक बढ़िया सी सिंपल सी बात हो जाती है कि हम क्या कर रहे हैं, वेलोसिटी को डिस्टेंस मान रहे हैं, ठीक है। तो इस वर्क को हमने माना डब्ल्यू वन, तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स यहां पर क्या हो गया, pressure into area into displacement, P one into A one into V one, सही बोला हमने। अब देखो जब मैं लिक्विड को यहां एंट्री करा दूंगा, समझिएगा, और पीछे से और लिक्विड एंट्री कराऊंगा तो ये भाई साहब जो अंदर गए ना, इनको बाहर तो निकलना पड़ेगा अपने आप। आपने यहां पर वर्क कर दिया, वहां लिक्विड को खुद करना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा work done by the liquid. तो work done by the liquid, work done by the liquid in 1 second in, ये बाई है ध्यान रखिए, in coming out from end Y, ये वर्क हो गया W two P two A two V two. अब देखो जो हमने वर्क किया था वो एनर्जी हमने लिक्विड को दी थी, है ना, और जो लिक्विड ने वर्क किया है वो एनर्जी उसने खर्च कर दी है। अब क्या ऐसा हो सकता है कि हम एनर्जी कम दे खर्च ज्यादा हो जाए? यानी मेरे द्वारा जो work done on the liquid है वो ज्यादा है और बाय द लिक्विड कम है। तो नेट वर्क जब निकालेंगे तो ऑन द होगा या बाय द होगा? ऑन होगा ना, हमने ज्यादा एनर्जी दी होगी, हमने 10 जूल दी होगी, तो भाई साहब यहाँ निकलने में थक थक के 12 जूल तो खर्च नहीं कर सकते। हमने 10 रुपये दिया तो खर्च क्या 12 रुपये करेंगे वो, तो खर्च 10 के अंदर ही तो करेंगे ना। तो net work done on the liquid, net work done on the liquid W is equal to इतनी एनर्जी दी इतनी एनर्जी खर्च हो गई, W one minus W two, यानी कि A P one A one V one minus P two A two V two. अच्छा, by principle of continuity, principle of continuity क्या कहती है आपको कि A one V one is equal to A two V two. ये जो लिखा है ये क्या, कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है? वॉल्यूम है ना, वॉल्यूम मास बार डेंसिटी होता है, तो मास जो यहां एंट्री करेगा वही वहां निकलेगा। तो दोनों के केस में हम एम सेम करेंगे और डेंसिटी तो सेम है ही है, तो यानी कि ए वन वी वन की वैल्यू एम अपान रो होगी और ए टू ए टू की वैल्यू भी एम अपान रो होगी। So W is equal to आप P one minus P two into M upon rho लिख सकते हैं। इक्वेशन 1 डाल लीजिए। कैसा लगा यहां तक प्रूफ? हाँ नोट करिए, यहां तक समझ में आया तो आप जीत गए, जग हो गया। अब, अब आगे कुछ हलवा है। <clears throat> विजुअल है ना?
अब इसको हम कहीं ऊपर लिख लेते हैं, डायग्राम रब अभी नहीं रब करेंगे। ये नेट वर्क डन जो हमने निकाला है ना, उसको अलग कहीं नोट कर लेते हैं, हमें जरूरत पड़ेगी ना, तो हम इसको कहीं अपनी जानकारी के लिए नोट कर लेते हैं, आपके लिए नहीं, हमारे लिए नोट हो रहा है। W is equal to P one minus P two into M upon rho, ये इक्वेशन वन है। अब देखो, जो लिक्विड एक्स से एंट्री कर रहा है उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है? Kinetic energy of liquid, of liquid entering at end X, हमने इसको के वन मान लिया, हम एक्चुअली मैथमेटिकली कर रहे हैं ना, इसलिए हम एज्यूम कर रहे हैं। तो आ जाएगा half M V one square, क्योंकि आप पहले मान चुके हो मास एम एंट्री किया, मास एम वहां से निकला। Kinetic energy of liquid coming out at end Y, that K two is equal to half M V two square. अब बताइए काइनेटिक एनर्जी बढ़ी या घटी? पक्का पक्का बढ़ रही है भाई, वेलोसिटी बढ़ रही है ना यहां पर, और मास उतना ही एंट्री हो रहा है, तो कितनी बढ़ी? Increase in kinetic energy, increase in kinetic energy. तो डेल्टा के मान लो, तो इसका मतलब ये होगा K two minus K one is equal to half M V two square minus V one square. अब बात समझ में आ गई। अच्छा, आप पोटेंशियल निकालते हैं। Potential energy of liquid entering at end X, इसको मैंने you one मान लिया तो आएगा एम जी एच वन। चूंकि जी से कोई मतलब नहीं है, इसको जरा रिफिल कर लें, इसको भूख लगी, इसको एनर्जी कम हो गई इसकी।
और potential energy of liquid direct short में लिख दें, and coming out from Y, direct लिख देना है, coming out from Y and that of, and that of coming out from Y U two is equal to M G H two. अब बताओ पोटेंशियल बढ़ी कि घटी? देखो पहली बात तो law of conservation mechanical energy में एक अगर बढ़ेगी दूसरी अपने आप घटेगी, तो ये इंक्रीज हो गया, ये डिक्रीज हो जाएगा, decrease in potential energy, delta U is equal to M G H one minus H two. अब देखो काइनेटिक इतनी बढ़ रही है, ये इतनी कम हो रही है, तो नेट डिक्रीज या नेट इंक्रीज कितना होगा? तो net increase in energy, net increase in energy delta E मान लें, तो जितनी डेल्टा के बढ़ी उसमें डेल्टा यू माइनस कर दे, सही कहा हमने, यानी ये क्या आएगा हाफ। देखो डिक्रीज तो होने का, जो एनर्जी हम नेट इंक्रीज हमने बोला भाई, जितना वर्क हम नेट बोला ना हमने, होगी तो माइनस में वैल्यू आ जाएगी, उसमें क्या दिक्कत है। अच्छा दूसरी बात, नेट वर्क डन हमारा अभी मिल रहा है ना, हम जो एनर्जी जब जो 10 जूल एनर्जी दी थी वो यहाँ पर मैक्सिमम 10 ही हो सकती है, वो, वो 10 ही जूल खर्च हो सकती है, 12 नहीं खर्च हो सकती ना। तो ये एनर्जी जो इंक्रीज डिक्रीज जो मेरे वर्क की वजह से हो रही है, मैं ना यहाँ एंट्री कराता ना वहाँ लिक्विड निकलता, तो उससे तो बढ़ सकती नहीं और उससे कम भी नहीं हो सकती है। तो नेट इंक्रीज क्या होगा, half M V two square minus V one square minus M G H one minus H two. अब जरा देखिए, नेट एनर्जी ही तो नेटवर्क होता है, तो नेटवर्क को नेट एनर्जी से इक्वेट कर दीजिए, काम खत्म। नोट, नोट कर लिया। अब लिखिए किस नियम से हम बता रहे हैं नेट एनर्जी नेटवर्क की, by law of conservation of energy. तो आप लिखेंगे by law of conservation of energy, या जिसको हम कहते हैं work energy theorem, net work is equal to net change in energy. बस इक्वेट कर दो, P one minus P two into M by rho is equal to half M. मैं इस डायग्राम को अब रब कर रहा हूं, डायग्राम तो पहले कॉपी करना पड़ेगा ना। चलिए ठीक है, ये हाइट एच वन थी, ये ए वन था, ये पी वन है, ये वेलोसिटी वी वन है।
हाफ एम, ये डायग्राम बना लिया? नहीं मैं रब करूंगा ना, अच्छा रहने दो, रब नहीं करता हूँ, नहीं वो जगह चाहिए ना हमको इसको लिखने के लिए। अच्छा रहने दीजिए, रहने दीजिए, रहने दीजिए, रहने दीजिए, रहने दीजिए, <clears throat> मैं यहाँ लिख देता हूँ क्योंकि वो पूरी लंबी सीरीज है ना। तो आएगा P one minus P two into M by rho is equal to half M V two square minus V one square minus M G H one minus H two. जरा समझिएगा, एम तो कैंसिल हो जाएगा दोनों तरफ का, रो को उधर लाके ब्रैकेट खोल दीजिएगा, तो ये आ जाएगा P one minus P two is equal to half rho V two square minus half rho V one square minus rho g H one plus rho g H two. अब वन वाले एक तरफ ले आओ, तो P one plus half rho V one square plus rho g H one is equal to P two plus half rho V two square plus rho g H two. ये पूरी energy at the end X है, ये पूरी energy at the end Y है। यही तो प्रूफ करना था कि दोनों एनर्जी सेम है। इसका मतलब ये प्रूफ होके आ गया P plus half rho V square plus rho g H is equal to constant. तो मेरे हिसाब से समझ में बात आ गई होगी। हाँ, नोट, नोट कर लीजिए इसको।